Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल प्रियांश एकेडमी। मैं हूं आपके साथ वैशाली और आज हम कवर करेंगे मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज़। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज़। दोस्तों हमें मौलिक कर्तव्य का जो वर्णन है हमारे संविधान के भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन क में किया गया है, ठीक है। तो जैसे कि हमारी पहली लाइन हमें बताती है, मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य एक सिक्के के दो पहलू हैं, अभिन्न अंग। यानी कि मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अगर मेरा ये मौलिक अधिकार है कि मुझे वोट देना चाहिए तो यह मेरा मौलिक कर्तव्य है कि मैं जो मेरा वोट है वो एक अच्छे नेता को दूं। तो इसी प्रकार मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे का अभिन्न अंग है। तो दोस्तों दूसरी लाइन हमारी है कि संविधान सभा ने राज्य के कर्तव्य अर्थात राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को शामिल तो किया, परंतु मौलिक कर्तव्यों का मूल संविधान में शामिल नहीं किया। अर्थात हमारा जो मूल संविधान है, जब संविधान सभा ने हमारे संविधान का निर्माण किया था उस समय मौलिक कर्तव्यों का वर्णन मूल संविधान में नहीं किया गया था। उस समय केवल मूल अधिकार थे, मौलिक अधिकार थे, लेकिन मौलिक कर्तव्य नहीं थे। राज्य के कर्तव्य यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो शामिल थे, लेकिन मौलिक कर्तव्य उस समय शामिल नहीं थे। मूल हमारी तीसरी लाइन है, मूल कर्तव्यों को 1976 में फोर्टी सेकेंड संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। 2002 में एक और कर्तव्य जोड़ा गया। तो दोस्तों हमारे संविधान में जो मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया वो 1976 में जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, और छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था 2002 में, जिसके तहत हमारा ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य संविधान में जोड़ा गया था। और चौथी लाइन जो हमारे सामने है यहाँ पर वो है कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को पूर्व रूसी संविधान से प्रभावित होकर लिया गया था। तो हमारे संविधान में जो मौलिक कर्तव्यों का कॉन्सेप्ट लिया गया है गाइज, वो हमने रूस रूस से लिया है, यूएसएसआर जो आज रशिया के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें उस समय के देशों की, तो जैसे कि बहुत बड़े लोकतांत्रिक देश हैं अमेरिका, कनाडा वगैरह, तो उस समय किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री ने, किसी भी प्रजातांत्रिक देश ने अपने संविधान में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन नहीं किया था, सिवाय एक देश के जो है जापान। तो उस समय जापान इकलौता ऐसा लोकतांत्रिक या हम कह सकते हैं प्रजातांत्रिक देश था जिसके संविधान में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन था। क्योंकि हमारे जो यूएसएसआर है, जो रशिया है, वहाँ पे समाजवादी विचारधारा थी, तो वहाँ पर भी मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किया गया था। तो हमारे यहाँ, हमारे इंडिया में जो हमारे constitution में कॉन्सेप्ट लिया गया है फंडामेंटल ड्यूटीज़ का, मौलिक कर्तव्यों का, वो हमने लिया है रूस से, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारी लाइन है स्वर्ण सिंह समिति का गठन। अब हम जानेंगे कि स्वर्ण सिंह समिति का गठन क्यों हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ। तो 1976 में कांग्रेस सरकार, इंदिरा गांधी जी ने कहा कि हमें मौलिक अधिकारों की, मौलिक कर्तव्यों की, सॉरी गाइस, मौलिक कर्तव्यों की आवश्यकता है। राष्ट्रीय आपातकाल 1975 से 1977 तक लोगों में मौलिक कर्तव्यों का मूल्य नहीं था, इसलिए कांग्रेस सरकार ने 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया, जिसको आपातकाल के समय मूल कर्तव्य और उनकी आवश्यकताओं के संबंध में सरकार को अपनी रिपोर्ट पेश करनी थी। तो गाइज़ इस लाइन से हमें यह समझ आता है कि 1976 में 1976 में जब कांग्रेस सरकार थी, इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, तो उन्होंने कहा कि हमें मौलिक कर्तव्यों की ज़रूरत है, क्योंकि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान जो हमारा राष्ट्रीय आपातकाल लगा था देश में 1975 से 1977 तक, तब लोगों में मौलिक कर्तव्यों का मूल्य ही नहीं था। तो इसलिए कांग्रेस सरकार ने 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया और उन्होंने समिति को बोला कि आपातकाल के समय मूल कर्तव्य व उनकी आवश्यकताओं के संबंध में आप सरकार को अपनी रिपोर्ट पेश की, आप अब सरकार को अपनी रिपोर्ट पेश कीजिए। तो इसी संदर्भ में सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया गया था 1976 में इसी रिपोर्ट के लिए। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट हमारा आता है कि स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशें। अब समिति की सिफारिशें क्या थी? तो समिति की सिफारिश, उसकी पहली सिफारिश तो ये थी कि संविधान में मूल कर्तव्यों का एक अलग पाठ होना चाहिए। तो समिति ने सलाह दी कि मूल कर्तव्यों को आप मूल अधिकारों के साथ या फिर नीति निर्देशक तत्वों के साथ ना जोड़ें, उसके लिए आप एक अलग अनुच्छेद, एक अलग भाग बनाइए, उसका एक अलग पार्ट होना चाहिए। तो इसलिए संविधान में मूल कर्तव्यों का एक अलग पार्ट होना चाहिए। दूसरी सिफारिश समिति ने दी कि नागरिकों को अधिकार व कर्तव्यों के बारे में जागरूक होना चाहिए। हमने मूल कर्तव्य आप बना तो देंगे बट उनका पालन भी होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि नागरिकों को, जो हमारे देश के नागरिक हैं, वह सजग होने चाहिए, जागरूक होने चाहिए कि क्या उनके राइट्स हैं, क्या उनकी ड्यूटीज़ हैं, अधिकार व कर्तव्य हैं उनके। तो फाइनली स्वर्ण सिंह समिति ने अपनी रिपोर्ट पेश की। उन्होंने आठ मूल कर्तव्यों को जोड़े जाने का सुझाव दिया, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन, जिसे हम मिनी constitution भी कहते हैं, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा 10 मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। ठीक है गाइस, तो टोटल आठ मूल कर्तव्य समिति ने सिफारिश की कि ये ये जोड़े जाने चाहिए, बट सरकार ने 10 मूल कर्तव्य जोड़े मिनी constitution बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत।
तो नेक्स्ट हमारा है कि समिति द्वारा की गई कुछ सिफारिशें कांग्रेस पार्टी द्वारा अस्वीकार। तो कुछ बातें ऐसी भी थीं जो कांग्रेस पार्टी ने उस समिति की नहीं मानी। कुछ सिफारिशें ऐसी भी थी उनकी। तो क्या सिफारिशें थी, आइए हम देख लेते हैं। पहली सिफारिश है कि यदि कोई नागरिक कर्तव्य का पालन ना करे तो संसद उसे दंड दे सके। तो इस लाइन का मतलब है कि यदि कोई भी नागरिक किसी भी कर्तव्य का पालन नहीं करता है तो ऐसा एक प्रावधान होना चाहिए जिसके तहत संसद उसे दंड दे सके। अब दंड किस रूप में, जुर्माने के रूप में या सजा के रूप में, जैसे भी, बट ऐसा एक प्रावधान होना चाहिए, ऐसा स्वर्ण सिंह समिति ने कहा, लेकिन पार्टी ने इसे अस्वीकार कर दिया। दूसरा है इसमें कर अदा करना भी मूल कर्तव्य में शामिल होना चाहिए। टैक्स जो हम पे करते हैं वो भी हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ में आ जाना चाहिए, ऐसा समिति ने कहा, लेकिन पार्टी इससे सहमत नहीं थी। हमारा तीसरा पॉइंट है कि मूल कर्तव्य में अरुचि होने के आधार पर कोई भी कानून इस तरह का अर्थदंड या सजा लगाने का प्रावधान नहीं कर सकता। तो बेसिकली ये लाइन हमें बोलती है कि अगर कोई भी नागरिक है हमारे देश का, उसको रुचि नहीं है मौलिक कर्तव्यों में, उसके आधार पर कानून किसी तरह का कोई उसे अर्थदंड नहीं दे सकता। यानी कि अगर संसद भी उसमें कोई दंड देती है, मतलब कानून अपनी दखल नहीं कर सकता। बेसिकली ये लाइन, इस लाइन से यह स्पष्ट होता है कि कानून उसमें कोई दखल नहीं कर सकता। अगर कोई नागरिक जो है कर्तव्य का पालन नहीं करता तो उसे संसद देख लेगी कि उसे क्या करना है, दंड देना है, जुर्माना या सजा, जो भी है। ठीक है गाइस, चलिए दोस्तों नेक्स्ट पेज पर चलते हैं और यहाँ पर है हमारे मूल कर्तव्य, हमारे मौलिक कर्तव्य। तो आ, हमारे मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान के भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत हमारे भारतीय नागरिकों के कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। तो अभी वर्तमान में जो हमारे मौलिक कर्तव्यों की संख्या है वो टोटल है नंबर इलेवन। हमारे इलेवन मौलिक कर्तव्य हैं, लेकिन जब 1942 में हमारे मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था उस समय इनकी संख्या केवल 10 थी। तो जो ग्यारहवां हमारा मौलिक कर्तव्य है वो 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आइए हम शुरू करते हैं। होप दोस्तों कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मैंने कुछ शब्दों को हाईलाइट कर कर और उनके नीचे मैंने उनको अंडरलाइट किया है, राइट। तो ये एक ट्रिक है, आप इजीली इन सभी मौलिक कर्तव्यों को इससे याद कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि हमें इन मौलिक कर्तव्यों को अच्छे से याद रखना चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि पेपरों में ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि आपके सामने मौलिक कर्तव्य लिखे होते हैं और आपको ये बताना होता है कि हमारा कौन से नंबर का मौलिक कर्तव्य है। तो ये ठीक है कि आप मौलिक कर्तव्यों को याद करेंगे, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप मौलिक कर्तव्यों को सीक्वेंस वाइज याद करें, संख्या के अनुसार कि नंबर एक मौलिक कर्तव्य ये है तो नंबर दस, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आप यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो मौलिक कर्तव्य है ये कौन से नंबर का मौलिक कर्तव्य है। तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला जो मौलिक कर्तव्य है वो है कि संविधान का पालन करें, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज व राष्ट्रगान का आदर करें। तो हमें हमारे संविधान का पालन करना चाहिए। हमारे संविधान के जो आदर्श हैं, उसमें जो आदर्श आदर्शों का उल्लेख किया गया है, हमारे संविधान में जिन संस्थाओं का उल्लेख किया गया है, संवैधानिक संस्थाएँ जिन्हें हम कह सकते हैं, हमारे राष्ट्रध्वज व हमारे राष्ट्रगान का हमें आदर करना चाहिए। तो दूसरा हमारा मौलिक कर्तव्य है कि राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले आदर्शों को हृदय में संजोएं व उनका पालन करें। तो हमारा जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था उसको प्रेरित करने वाले जो उस समय के आदर्श थे, हमें उनका पालन करना चाहिए और उन्हीं के अनुसार हमें पालन करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, हमारे पहले मौलिक कर्तव्य और दूसरे मौलिक कर्तव्य में आदर्शों जो जो शब्द है वो दोनों में कॉमन है। तो ये याद रखने का एक इजी ट्रिक है कि हाँ, आप याद कर सकते हैं। अगर आदर्श से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन में आपके एग्ज़ाम में आता है तो आप इसे इजीली मेमोराइज कर सकते हैं इस कंसेप्ट से। तो थर्ड हमारा जो मौलिक कर्तव्य है वो है कि भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें। तो बेसिकली ये हमें बोलता है कि भारत की संप्रभुता, भारत जो एक अपना स्वतंत्र राष्ट्र है उसकी और एकता, भाईचारा और अखंडता और एक साथ मिलकर रहने की हमें रक्षा करनी चाहिए। और हमारा जो चौथा मौलिक कर्तव्य है वो है कि हमें देश की रक्षा करनी चाहिए और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करनी चाहिए। यदि हमारे यदि हमारे राष्ट्र को हमारी ज़रूरत है तो उस समय हमें हमारे राष्ट्र की सेवा करनी चाहिए। गाइस, इस लाइन के रिलेटेड मैं आपको एक आर्टिकल याद दिलाना चाहूँगी। देखिए, समय पड़ने पर या आवश्यकता सॉरी आवश्यकता पड़ने पर हमें हमारे राष्ट्र की सेवा करनी चाहिए, ऐसा हमारे मौलिक कर्तव्यों में कहा गया है। लेकिन आ, हमारे संविधान के अनुच्छेद तेईस में ऐसा कहा गया है कि यदि आवश्यकता पड़े तो सरकार सार्वजनिक हित के लिए नागरिकों को सेवा करने के लिए कह सकती है। तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट कई बार क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है, तो आप इसे अच्छे से याद रखिएगा कि हमारे राष्ट्र की सेवा करें, ये हमारे मौलिक कर्तव्यों में ऐसा लिखा हुआ है, हमारे चौथे मौलिक कर्तव्य में। लेकिन सरकार आवश्यकता पड़ने पर नागरिकों को सार्वजनिक हित के लिए, सेवा के लिए कह सकती है, ऐसा हमारे संविधान के अनुच्छेद तेईस में कहा गया है, आर्टिकल ट्वेंटी थ्री। सो गाइस हमारा जो नेक्स्ट मौलिक कर्तव्य है वो है हमारा भारत के लोगों में समसरता, भ्रातृत्व की भावना, भेदभाव ना करें व स्त्रियों का सम्मान करें। तो बेसिकली समसरता का जो मीनिंग है, जो इसका अर्थ है, वो मैंने वहाँ पे ऑलरेडी ब्रैकेट में मेंशन कर दिया है, जिसका अर्थ है सामंजस्य, अर्थात तालमेल, बैलेंस। तो भारत के लोगों में एक तालमेल, एक बैलेंस होना चाहिए, समसरता होनी चाहिए, भ्रातृत्व की भावना होनी चाहिए, भाईचारे की भावना बेसिकली। और धर्म, जाति, प्रदेश, वर्ग या आदि के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए और हमारे देश में स्त्रियों का सम्मान होना चाहिए, ऐसा हमारे मौलिक कर्तव्य में, मौलिक कर्तव्यों में कहा गया है। तो दोस्तों, हमारा जो छठा मौलिक कर्तव्य है वो है कि हमारी सामसिक संस्कृति, गौरवशाली परंपरा का आप महत्व समझें। तो हमारी जो सामसिक जो सामसिक शब्द है, इसकी, इसका जो अर्थ है वह है जोड़ना। तो हमारी जो संस्कृति है वो किस प्रकार की है, वो लोगों को आपस में जोड़ती है, ठीक है। तो आ, हमारी सामसिक संस्कृति, गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे। जो हमारी संस्कृति है उसके आदर्श क्या हैं और हमारी जो गौरवशाली परंपराएं हैं, हमें उनका महत्व समझना चाहिए। तो हमारा जो नेक्स्ट मौलिक कर्तव्य है वो है कि हमें प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए, वन, झील, नदी और वन्य जीव आदि। तो हमें हमारी प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए, वन, वन्य जीव, झील, नदी आदि का हमें संरक्षण करना चाहिए और प्राणी मात्र के प्रति हमें दया का भाव रखना चाहिए। तो दोस्तों, नेक्स्ट हमारा जो मौलिक कर्तव्य है वो है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद और ज्ञान अर्जन को, ज्ञान सॉरी ज्ञान अर्जन और सुधार की भावना का विकास। तो यहाँ पर जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, इसका मतलब ये है कि जैसे कि हम सभी जानते हैं, हमारे देश के गाँव की जो मुख्य समस्या है वो है, मुख्य समस्या बहुत है, लेकिन उनमें से एक समस्या है अंधविश्वास, ठीक है। तो यहाँ पे वैज्ञानिक दृष्टिकोण का मतलब ये है कि हमें तर्क के आधार पर अपना दृष्टिकोण जो है वो बनाना चाहिए, वैज्ञानिक तर्क के आधार पर। तो हमें दकियानूसी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए और हमें अपना एक तर्क सहित हमने, हमें अपना एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण बनाना चाहिए। मानवतावाद, हम मानव हैं तो हमें दूसरे मानवों का सम्मान करना चाहिए, हमें मानवतावाद को फॉलो करना चाहिए। और ज्ञान अर्जन, देखिए ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है, हम जितना ज्ञान अर्जित कर लें वह उतना ही कम होता है हमारे लिए। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि ज्ञान को अर्जित करना, हमें ज्ञान अर्जन करना चाहिए और सुधार की भावना का विकास, हमेशा अपने अंदर सुधार की भावना का विकास हमें करना चाहिए। और इसके साथ ही दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट मौलिक कर्तव्य है वो है सार्वजनिक संपत्ति की सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। तो दोस्तों आपने देखा होगा हमारे जो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, जैसे कि ऐतिहासिक इमारतें, हमारी लाल किला और ताजमहल वगैरह, आप जाते होंगे तो आप लोगों ने I am sure बहुत बार देखा होगा कि वहाँ पे लिखा होता है कि पूजा, लव, राहुल और समथिंग लाइक this. तो दोस्तों बेसिकली ये गलत है, हमें ऐसे नहीं करना चाहिए इसको लेके, और हमें हिंसा से दूर रहना चाहिए। ओके, सो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट मौलिक कर्तव्य है वो है कि हमें व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का निरंतर प्रयास करें और जिससे राष्ट्र का निरंतर विकास हो सके। तो बेसिकली ये हमें यह बोल रहा है कि व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियाँ, अब हमारी गतिविधियाँ चाहे वो व्यक्तिगत बेस पे हो या सामूहिक बेस पे हो, हमें सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष, उत्कर्ष का मतलब होता है एक्सेलेंस, तो हमें विकास, बेसिकली ये बोल रहा है कि हमें विकास की ओर बढ़ने का निरंतर प्रयास करना चाहिए जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए विकास करे। तो दोस्तों डेफिनेटली अगर हम व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक गतिविधियों के द्वारा अगर हम अपने विकास के बारे में सोचते हैं तो बेसिकली देश हमारा किससे बनता है, हम हम जैसे नागरिकों से ही बनता है। अगर हम अपने विकास के बारे में सोचेंगे तो कहीं ना कहीं वह अप्रत्यक्ष रूप से हमारे राष्ट्र के विकास को भी प्रभावित करता है। तो बेसिकली ये ये मौलिक कर्तव्य हमें यही बोल रहा है कि व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का निरंतर प्रयास करें जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए विकास करे। तो दोस्तों हमारा जो आखिरी और ग्यारहवां हमारा मौलिक कर्तव्य है वो 2002 में जोड़ा गया छियालीसवें संविधान संशोधन के तहत। तो यह हमें बोलता है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराएँ। जो जितने भी 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं, ये उनका अधिकार है कि उन्हें पढ़ने का मौका दिया जाए ताकि वह देश के लिए अपना योगदान दे सकें। इसी प्रकार हमें उन बच्चों को शिक्षा ग्रहण करने का अवसर उपलब्ध करवाना चाहिए, यह हमारा कर्तव्य है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारे जो 11 मौलिक कर्तव्य थे वो हम डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। और अब हम नेक्स्ट चलते हैं हमारे मूल कर्तव्यों की विशेषताओं की तरफ। ओके गाइज, तो नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पे टॉपिक है वो है कि मूल कर्तव्यों की विशेषताएँ अर्थात मौलिक कर्तव्यों की विशेषताएँ। तो पहली हमारी जो लाइन है वो है कि कुछ नैतिक, कुछ जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं वो नैतिक कर्तव्य हैं तो कुछ नागरिक कर्तव्य हैं।
अर्थात जैसे कि हमारे ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं तो इसमें से हम यह कह सकते हैं कि जो हमारा दूसरा मौलिक कर्तव्य है कि हम स्वतंत्रता संग्राम के उच्च आदर्शों का सम्मान करें, वो हमारा एक नैतिक कर्तव्य है, जबकि राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना हमारा नागरिक कर्तव्य है। तो मूल कर्तव्यों की विशेषताओं में पहली विशेषता तो यही है कि कुछ कर्तव्य तो नैतिक कर्तव्य हैं और कुछ कर्तव्य जो हैं वो नागरिक कर्तव्य हैं। तो इसी के साथ हमारा जो दूसरा कर, दूस, दूसरा कर्तव्य की विशेषताएँ हैं हमारी यह मूल्य भारतीयों भारतीय परंपरा पौराणिक कथाओं धर्म एवं पद्धतियों से संबंधित है। तो बेसिकली ये हमें बोल रहा है कि बेसिकली ये भारतीय जीवन पद्धति के आंतरिक कर्तव्यों का वर्गीकरण है। हमारी भारतीय परंपरा है, हमारी अपनी संस्कृति है, हमारी पौराणिक कथाएँ हैं, धर्म व पद्धतियों। तो यह लाइन बेसिकली हमें ये बताती है कि जो हमारे मूल कर्तव्य हैं वो कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से इन सब चीज़ों से संबंधित हैं। हमारी भारतीय परंपरा, हमारी पौराणिक कथाएँ, हमारा धर्म, हमारा जो धर्म है उससे। तो ये जो मूल्य हैं कर्तव्यों के वो उससे संबंधित हैं, बेसिकली ये, ये बोलना चाहता है। तो हमारा जो थर्ड यहाँ पे पॉइंट है वो है कि मौलिक अधिकार नागरिक और विदेशी दोनों के लिए, लेकिन जो मौलिक कर्तव्य हैं वो केवल नागरिकों के लिए हैं। तो बेसिकली हम बात करें मौलिक अधिकारों की तो विदेशियों को सारे मौलिक अधिकार तो नहीं, बट हाँ कुछ मौलिक अधिकार दिए जाते हैं, नागरिकों को सारे मौलिक अधिकार प्राप्त हैं, लेकिन जो मौलिक कर्तव्य हैं वो केवल नागरिकों के लिए हैं, भारत के नागरिकों के लिए, विदेशियों के लिए मौलिक कर्तव्य नहीं है। हमारा जो फोर्थ पॉइंट है यहाँ पे वो है कि निर्देशक तत्वों की तरह मूल कर्तव्य गैर न्यायोचित हैं, यानी कि हम मूल कर्तव्यों को लेके न्यायालय में नहीं जा सकते, ठीक है। तो ये गैर न्यायोचित है। अगर हमारे मूल कर्तव्यों का हनन होता है तो उसके अगेंस्ट कोई कानून नहीं बना हुआ है अभी तक, ठीक है। यद्यपि जो हमारी संसद है वो इन कानून बना सकती है, लेकिन अब वो कर्तव्यों से रिलेटेड बना सकती है कर्तव्य, बट अगर हमारे कर्तव्यों का हनन होता है, ठीक है, या हम उन्हें फॉलो नहीं करते हैं, पूरा नहीं करते हैं, तो उसके खिलाफ कोई भी कानून किसी भी न्यायालय में हम नहीं जा सकते, किसी भी कोर्ट में हम नहीं जा सकते, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है कि नेक्स्ट हमारी जो टॉपिक है वो है मूल कर्तव्य और उसकी आलोचना। अब मूल मौलिक कर्तव्यों की आलोचना भी की गई थी, तो उसका पहला है कि सभी कर्तव्य शामिल नहीं है। अब कुछ आलोचकों ने बोला है कि मूल कर्तव्य तो आपने बना दिए, लेकिन इसमें सारे कर्तव्य शामिल नहीं है। जैसे कि उनका बोलना है कि मतदान करना, कर अदायगी यानी कि टैक्स पे करना और परिवार नियोजन, तो उनके अकॉर्डिंग, उनके अनुसार ये सब जो मुद्दे हैं ये भी हमारे कर्तव्य में शामिल होने चाहिए थे और सभी कर्तव्य हमने शामिल नहीं किए हैं।
अब दूसरा हमारा पॉइंट है कि कुछ कर्तव्य अस्पष्ट हैं, आम व्यक्ति के लिए समझना कठिन है। तो आलोचकों का तर्क है कि बहुत से ऐसे शब्द, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो है कर्तव्यों में शामिल की गई हैं, आम व्यक्ति की समझ से वो बाहर है। जैसे कि हमारे कर्तव्यों में उच्च आदर्श और सामासिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक दृष्टिकोण। अब आम व्यक्ति इन सब शब्दों का क्या मतलब निकाले, तो उनका ये बोलना है कि ये समझना थोड़ा एक आम इंसान के लिए मुश्किल है। तो हमारा जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि आलोचकों द्वारा अतिरेक करार दिया गया क्योंकि संविधान में शामिल मूल कर्तव्यों को उन सभी को मानना है जो संविधान से संबंध ना भी हो। यानी कि अब देखिए, हमारे राष्ट्रगान और हमारे राष्ट्रध्वज का हमें आदर करना है, हमारे कर्तव्य बोल रहे हैं तो हम करेंगे, लेकिन हमारे संविधान में तो ऐसा कहीं नहीं लिखा। तो बेसिकली ये लाइन हमें ये बताती है कि हमें उन कर्तव्यों का भी पालन करना है जिसका उल्लेख हमारे संविधान में है ही नहीं। तो कई आलोचकों ने इसका यह तर्क दिया। तो हमारा फोर्थ एंड लास्ट जो तर्क है वो है कि संविधान के भाग चार में रखना मूल कर्तव्यों के महत्व को कम करना है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे संविधान के भाग तीन में हमारे मौलिक कर्तव्य हैं, भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं और भाग चार क में हमारे मौलिक कर्तव्य हैं। तो अब आलोचक ये बोलते हैं कि जब मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार, ठीक है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, दोनों एक दूसरे के अभिन्न अंग हैं, तो आपने इसको चार क में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बाद क्यों रखा? तो आप इसे भाग तीन क में भी रख सकते थे। अगर आप इसको मौलिक अधिकारों के साथ रखते तो शायद ये इसका महत्व ज़्यादा होता। तो आलोचकों का यह तर्क है कि भाग चार का में आपने जो मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया है उससे इसका जो महत्व है वह कम हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है मूल कर्तव्यों का महत्व। तो मूल कर्तव्यों का महत्व हमारा फर्स्ट पॉइंट है कि नागरिकों जो नागरिक है तब तक मूल कर्तव्य के सचेतक रूप में सेवा करते हैं जब तक वह अपने अधिकारों का प्रयोग करते हैं। तो बेसिकली यह है जो मूल कर्तव्य है उनका महत्व है कि नाग, नागरिकों के लिए एक टाइप से एक टाइप का ये रिमाइंडर हो जाता है कि ठीक है आपको जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं लेकिन उसके साथ साथ आपको मौलिक आप आपके मौलिक कर्तव्य भी हैं जो आपको अपने समाज के प्रति, आपके समाज के प्रति, नागरिकों के प्रति और देश के प्रति हैं। तो इसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए। अब दूसरा पॉइंट दोस्तों यहाँ पर है कि आ, मूल कर्तव्य राष्ट्र विरोधी एवं समाज विरोधी गतिविधियों के खिलाफ चेतावनी के रूप में कार्य करते हैं। अब जैसे कि राष्ट्रध्वज को जलाना, सार्वजनिक संपत्ति को नष्ट करना आदि के खिलाफ। तो बेसिकली ये एक टाइप की वार्निंग है उन लोगों के लिए जो अहिंसा का रूप लेते हैं अपनी बातों को रखने के लिए सरकार के सामने दंगे और ये सब जो चीज़ें हैं तो ये एक टाइप की वार्निंग है कि आपके कर्तव्य हैं, नागरिकों के कर्तव्य हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप कोई भी राष्ट्र विरोधी काम करेंगे और समाज विरोधी अगर आप कोई गतिविधियाँ करेंगे तो ये आपके खिलाफ एक प्रकार की चेतावनी है। ठीक है दोस्तों, तो जो थर्ड हमारा पॉइंट है वो है कि ये प्रेरणा के स्रोत हैं, अनुशासन और प्रतिबद्धता को बढ़ाते हैं। अब हमारे जो कर्तव्य हैं उनमें हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो आदर्श हैं उनको हृदय हृदय में संजोए रखने का आदेश वहाँ पे एक वहाँ पे मेंशन किया गया है। तो बेसिकली ये ये बोल रहा है, ये सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है बेसिकली एक टाइप से कि आ, हमारे लिए जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं वो सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है और उसके साथ ही हम अनुशासन और प्रतिबद्धता को बढ़ाते हैं। तो दोस्तों हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो है कि मूल कर्तव्य अदालतों को किसी विधि की संवैधानिक वैधता और उसके परीक्षण के संबंध में सहायता करते हैं। तो हमारे जो मूल कर्तव्य हैं वो अदालतों की सहायता भी करते हैं। अगर वो किसी भी विधि की संवैधानिक वैधता और उसके परीक्षण, अगर वो कोई भी लॉ है, कोई भी विधि है, उसकी संवैधानिक वैधता या उसका परीक्षण कर रहे हो तो उस संबंध में भी जो हमारे मूल कर्तव्य हैं वो कहीं ना कहीं उनकी सहायता करते हैं। अब हमारा फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट इसमें है कि मूल कर्तव्य विधि द्वारा लागू किए जाते हैं। इनके असफल रहने पर इनमें संसद अर्थदंड या सजा का प्रावधान कर सकती है। ठीक है, तो दोस्तों जैसे कि हमने पहले भी देखा कि हम मूल कर्तव्यों को न्यायालय में, मूल कर्तव्यों को लेके हम न्यायालय में नहीं जा सकते, लेकिन विधि द्वारा मूल कर्तव्य विधि द्वारा लागू किए जा सकते हैं। इनके असफल रहने पर संसद जो है वो अर्थदंड या सजा का प्रावधान कर सकती है। इसकी यह विशेषता है। तो दोस्तों हमारा इस लेसन का जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो है वर्मा समिति की टिप्पणियाँ। ठीक है, तो ये जो वर्मा समिति है ये हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे जगदीश सरन वर्मा, उनकी अगुवाई में इस कमेटी। ओके दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे जगदीश सरन वर्मा यानी कि जे एस वर्मा कमेटी की। तो बेसिकली जो जे एस वर्मा थे वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं और 1999 में 1999 में कमेटी का गठन किया गया, जिन्हें मूल कर्तव्यों के क्रियान्वयन के लिए अपनी रिपोर्ट पेश करनी थी। तो वर्मा समिति की जो टिप्पणियां हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई भी नागरिक अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता, ठीक है, तो उसे कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती, कोर्ट उसका कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। लेकिन कर्तव्यों को कर्तव्य जो वर्मा समिति है उन्होंने मौलिक कर्तव्यों के क्रियान्वयन के लिए ही कुछ अधिनियम कुछ अधिनियम को बना। यहाँ पे बात कर रहे हैं वर्मा समिति की टिप्पणियाँ की, वर्मा समिति की टिप्पणियों की। तो नागरिकों के मूल अधिकारों से संबंधित वर्मा समिति ने कुछ मूल कर्तव्यों की पहचान की और उनके क्रियान्वयन के लिए कानूनों को प्रावधान, कानूनों के प्रावधान को लागू करने की व्यवस्था की। अब अगर आप कर्तव्यों का पालन नहीं करेंगे तो आपको कोर्ट कुछ नहीं कह सकता। तो ऐसे कुछ जो अधिनियम थे उन्हें लागू किया गया ताकि जो नागरिक हैं वो अपने कर्तव्यों का पालन कर सकें। तो पहला जो हमारा यहाँ पे पॉइंट होगा वो है कि आपराधिक कानून लोगों के मध्य भाषा, मूल वंश, जन्म स्थान आदि के आधार पर विभेद फैलाने वालों को दंड देने की व्यवस्था करता है। यदि कोई, यदि कुछ लोग या कोई व्यक्ति कोई ऐसा आपराधिक कानून करता है जिससे लोगों के मध्य में भाषा, मूल वंश, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव होने लगे या विभेद फैलाने वाले लोगों को दंड देने का प्राव, दंड देने की व्यवस्था करता है। हमारा दूसरा पॉइंट है यहाँ पे राष्ट्र गौरव अपमान निवारण अधिनियम 1971। यह भारत के संविधान, राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगान के आदर का निवारण करता है। यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रीय ध्वज का निरादर करता है तो उसे उस, उसे इस अधिनियम के तहत दंडित किया जा सकता है। अब हमारा नेक्स्ट है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, जाति एवं धर्म से संबंधित अपराधों पर दंड। यदि कोई व्यक्ति जाति एवं धर्म से संबंधित कोई अपराध करता है तो उसको 1955 के सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत दंड दिया जा सकता है। विधि विरुद्ध क्रियाकलाप अधिनियम 1976, सांप्रदायिक संगठन गैरकानूनी घोषित। अगर कोई भी व्यक्ति जो है, कोई भी समुदाय या कुछ लोग कुछ सामूहिक रूप से गतिविधियां कर रहे हैं जो सांप्रदायिक संगठन बना रहे हैं, धर्म के नाम पे वो संगठन बना रहे हैं, तो उसे गैरकानूनी घोषित कर, घोषित करता है यह अधिनियम 1976। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, धर्म के आधार पर मत मांगना, भ्रष्टाचारी नेताओं को अयोग्य घोषित करना। तो बेसिकली लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत अगर कोई भी नेता, फिर चाहे वह संसद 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 के सदस्य हों या फिर राज्य विधान परिषद के, तो ऐसे नेताओं को अयोग्य घोषित किया जाएगा अगर वह धर्म के नाम पे मत मांगेंगे और यदि वह भ्रष्टाचार करते हैं तो। नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट है विरोध वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। तो इस अधिनियम के तहत अगर कोई व्यक्ति या कोई समूह दुर्लभ प्रजातियों का व्यापार करता है तो वह इस अधिनियम के तहत दंड का भागी होगा। और दुर्लभ प्रजातियों के व्यापार पर रोक लगाने के लिए इस तरह के अधिनियम को बनाया गया। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को, प्रियांश एकेडमी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.